अगर आप सरकारी नौकरी पाने का इंतजार कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए लाभदायक हो सकती है। कानून की डिग्री करने वालों के लिए सिविल जज बनने का मौका है। राज्य लोक सेवा आयोग ने सिविल जज के सत्रह पद भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। 22 से 35 वर्ष के युवा 12 मई तक आवेदन कर सकेंगे। महिला आवेदकों से कोई फीस नहीं ली जाएगी। सामान्य श्रेणी के लड़कों से चार सौ रुपये और आरक्षित वर्ग से सौ रुपये फीस ली जाएगी। लोक सेवा आयोग के सचिव ने बताया कि सिर्फ ऑनलाइन आवेदन ही मंजूर किए जाएंगे, ऑफलाइन आवेदनों पर विचार नहीं होगा। हिमाचल प्रदेश के स्थायी निवासियों को ही अनुसूचित जाति और जनजाति का आरक्षण मिलेगा। अन्य राज्यों के आरक्षित वर्ग के आवेदकों को सामान्य श्रेणी में माना जाएगा। बार काउंसिल ऑफ इंडिया से मान्यता प्राप्त कानून की डिग्री प्राप्त करने वाले ही इन पदों के लिए आवेदन कर सकेंगे।
राजधानी शिमला में नगर निगम चुनाव के लिए भाजपा ने रविवार को अपना इक्कीस सूत्रीय चुनावी घोषणा पत्र जारी कर दिया। इसमें शहरवासियों को हर महीने चालीस हजार लीटर तक मुफ्त पानी देने और कूड़े के बिल आधा करने का वायदा किया गया है। साथ ही शहर में एक निगम, एक टैक्स प्रणाली लागू करने की घोषणा की गई है।
घोषणा पत्र में किए गए वायदे कुछ इस प्रकार हैं। एक, चालीस हजार लीटर प्रति माह मुफ्त पानी मिलेगा। दो, एक निगम, एक टैक्स प्रणाली लागू होगी, कूड़ा बिल पचास फीसदी कम करेंगे। तीन, हर वार्ड, मोहल्ले में सुलभ शौचालय बनेगा। चार, हर मोहल्ले में पार्किंग होगी। पाँच, दो बिस्वा जमीन पर बने धारा मालिकों को जहां धार वहीं मकान मिलेगा। छह, खतरनाक पेड़ों को समयबद्ध ढंग से हटाने का अधिकार निगम को होगा। सात, बिजली की तर्ज पर बिना एनओसी पानी के कनेक्शन मिलेंगे। आठ, शहर में एक दुकान, एक यूनिट की व्यवस्था लागू होगी, एक ही लाइसेंस होगा। नौ, शहर में नशा मुक्ति के खिलाफ जन आंदोलन चलाएंगे। दस, हर वार्ड के हर मोहल्ले में ओपन जिम बनेंगे। ग्यारह, पूरे नगर निगम क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरे लगेंगे। बारह, आवारा कुत्तों और बंदरों के आतंक से निजात दिलाने के लिए बनेगी टास्क फोर्स। तेरह, नए रैन बसेरा और लेबर हॉस्टल बनाने का प्रयास करेंगे।
चौदह, शहर में विभिन्न स्थानों पर मैरिज पैलेस का निर्माण होगा। पंद्रह, सोलर सिस्टम को बढ़ावा, भवनों के छतों पर सोलर पैनल सब्सिडी आधार पर लगाएंगे। सोलह, डारनी के बगीचे में सब्जी मंडी, अनाज मंडी का काम पूरा करेंगे। सत्रह, सभी वार्डों में ड्रेनेज सिस्टम सुधारा जाएगा। अठारह, वरिष्ठ नागरिकों, बुद्धिजीवियों की समिति बनेगी, विकास कार्यों के लिए देगी सुझाव। उन्नीस, पंद्रह सौ छियालीस करोड़ की पर्वतमाल योजना यानी रोपवे को लागू करेंगे। बीस, हर वार्ड में एम्बुलेंस रोड बनाएंगे। इक्कीस, शहर में सभी फायर हाइड्रेंट्स को क्रियाशील करेंगे।
महिलाओं और लड़कियों को सामान्य बैंकिंग बचत योजनाओं के मुकाबले ज़्यादा ब्याज देने के लिए सरकार ने एक नई स्कीम शुरू की है। इस स्कीम का नाम है महिला सम्मान बचत पत्र योजना 2023। इसमें पैसा जमा करने पर सात दशमलव पाँच प्रतिशत सालाना की दर से ब्याज मिलेगा और टैक्स छूट भी। डाक विभाग की ओर से महिलाओं के लिए महिला सम्मान बचत पत्र योजना शुरू की गई है। इस योजना में महिलाएं या लड़कियां न्यूनतम एक हज़ार से लेकर अधिकतर दो लाख तक की राशि निवेश कर सकती हैं। योजना की अवधि दो साल है, हालांकि इसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। महिला सम्मान बचत पत्र योजना के तहत तीन महीनों के अंतराल में कई खाते खोले जा सकते हैं।
जिसकी अधिकतम सीमा दो लाख रुपए तक है। योजना में एक वर्ष के बाद जमा राशि का अधिकतम चालीस फ़ीसदी निकासी का भी प्रावधान है। साथ ही खाता खोलने की तिथि से छह महीने के बाद खाता बंद भी किया जा सकता है। ऐसा करने पर योजना की देय ब्याज राशि से दो फ़ीसदी कम पाँच दशमलव पाँच फ़ीसदी ब्याज की राशि मिलेगी। दो साल बाद भी अगर राशि नहीं निकाली जाती तो सामान्य ब्याज देय होगा। महिला सम्मान बचत पत्र योजना में आवेदन के लिए सभी महिलाएँ पात्र हैं। दस साल या उससे अधिक आयु की बच्ची का भी खाता खोला जा सकता है। आवेदन के लिए Aadhaar card, passport size photo, email ID और फ़ोन नंबर होना ज़रूरी है। इसके साथ अब अगली बात करते हैं रोज़गार की। हिमाचल प्रदेश सरकार ने अपनी अगली गारंटी को अमली जामा पहनाने की ओर रुख कर लिया है। सत्ता में आने से पहले कांग्रेस ने 10 गारंटियाँ हिमाचल के वासियों को दी थी, जिन्हें सिलसिलेवार पूरा किया जा रहा है। अब अगली गारंटी जो सरकार पूरे करने वाली है वह एक लाख नौकरियों की है, यानी सरकार ने घोषणा पत्र में जिन दस गारंटियों का ज़िक्र किया था उनमें से एक प्रदेश के बेरोजगारों गाँवों को एक लाख नौकरियाँ देने की थी, जिसको लेकर अब आज से शुरुआत कर दी गई है और इसके लिए बैठकें आरंभ कर दी गई हैं। आज ये बैठक मंत्री हर्षवर्धन सिंह चौहान की अध्यक्षता में होगी। इसमें मंत्री जगत सिंह नेगी और शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर भी मौजूद रहेंगे। आज की बैठक में चर्चा होगी कि किस प्रकार से बेरोजगारों को रोज़गार दिया जाए, रोज़गार की जो संभावनाएँ हैं उन्हें कैसे पैदा किया जाए और इन सब चर्चाओं के बाद जो निष्कर्ष निकलेगा उस आधार पर आगामी दिनों में भर्तियाँ निकाली जाएँगी। तो सरकार का यह एक बड़ा कदम है क्योंकि विभिन्न विभागों में कई वैकेंसीज है और इन वैकेंसीज को सिलसिलेवार भरने की प्रक्रिया सरकार जल्द शुरू कर सकती है। इसी सिलसिले में आपको बता दें कि बेरोजगार लाइब्रेरी यूनियन ने भी अल्टीमेटम दिया है कि जल्द ही अगर इनकी भर्तियाँ शुरू नहीं की गई तो वे सचिवालय का घेराव करेंगे। तीन साल पहले से इन भर्तियों को लेकर जो आरएनपी नियम तैयार हो चुके हैं, लेकिन इनकी नोटिफिकेशन अभी तक नहीं हो पाई है। इन बेरोजगार लाइब्रेरियन की बात करें तो इनकी संख्या प्रदेश में लगभग तीस हज़ार है और वैकेंसीज की बात करें तो स्कूलों में जेओ असिस्टेंट लाइब्रेरियन की नौ सौ से अधिक पद खाली चल रहे हैं। ऐसे में यह आस लगाकर बैठे हैं कि जल्द ही इन्हें नौकरी का मौका मिले और इनकी बेरोजगारी दूर हो, क्योंकि समय निकलता जा रहा है और इनकी आयु भी बढ़ती जा रही है। चलिए अगली बात करते हैं ओल्ड पेंशन को लेकर। वैसे तो ओल्ड पेंशन को लेकर अभी तक कई वर्ग हैं जो चिंतित है और उनमें से एक वर्ग ऐसा है जिसमें संशय की स्थिति बनी हुई है कि ओल्ड पेंशन उन्हें मिल पाएगी या नहीं। हम बात कर रहे हैं जिला परिषद कर्मचारियों की, क्योंकि छठे वेतन आयोग से यह अभी तक वंचित है, क्योंकि इन्हें पंचायती राज विभाग के साथ मर्ज नहीं किया गया है और इसीलिए ओल्ड पेंशन को लेकर ये चिंतित है, क्योंकि अगर ये विभागीय कर्मचारी नहीं बन पाए हैं तो ओल्ड पेंशन भी इन्हें नहीं मिल पाएगी। अब अगली बात करते हैं प्रमोशन की। शिक्षा विभाग में कार्यरत टीजीटी लंबे समय से अपनी प्रमोशन का इंतजार कर रहे हैं। 800 के करीब टीजीटी की प्रमोशन होनी है। शिक्षा विभाग ने यह दावा किया है कि पदोन्नति को लेकर जो एसीआर की फॉर्मेलिटी है वे सभी फॉर्मेलिटी पूरी कर ली गई है और यह उम्मीद है कि जल्द ही प्रदेश के टीजीटी को प्रवक्ता के पदों पर पदोन्नति मिल जाएगी। इसी के साथ सौ टीजीटी को हेडमास्टर के पदों पर पदोन्नति भी दी जाएगी। फरवरी माह में शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर के कहने पर इन टीजीटी की प्रमोशन के लिए केस शिक्षा विभाग ने मंगवाए थे और तब से इस पर कार्यवाही चल रही है और अब विभाग का ये कहना है कि प्रमोशन को लेकर सभी फॉर्मेलिटीज पूरी कर ली गई हैं और जल्द ही प्रमोशन की लिस्ट जारी की जा सकती है। वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और पहली बार चैनल पर आए हैं तो ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।